बरेली में इज़त नगर थाना श्वेत्र के गाउं में दलित युवक को मंदिर में प्रसाद छूना महंगा पड़े गया इस छोटी सी बात के लिए लाठी डंडो से गाउं के दबंग उस पर तूट पड़े जुसके बाद उन्होंने दलित युवक की जमकर पिटाई कर दी जिसमें गंभी रूप से घायल हुए युवक को शहर के निजी अस्पिताल में भरती करा गया है डॉक्टरों के मताबिक घायल युवक जिंदगी और मौत के बीच जंग लड़ रहा है वही आरोप है कि इस मामले में पुलिस ने आरोपियों पर कोई कारिवाई नहीं की साथ ही दबंग लगतार उसके परिवार को धमका रहे हैं दरसल इजट नगर थाना शेत्र के डंडिया गाउनिवासी दले तीवक डालचंद ने बताया कि उनके गाउं में भागवत कथा का कारिकरम चल रहा है जिसमें उनका रिष्टेदार भी पहुचा था जिसने वहां मंदिर में रखा प्रसाद छू लिया इस बात से आग बबूला हुए गाउं के कुछ लोग उसको जाती सूचक गालियां देने लगे जिसका विरोत करने पर लाठी डंडो से सभी ने उसे इतना पीटा किवा गंभीर रोप से घायल हो गया जिसे गंभीर हालत में शहर के निजी अस्पिताल में भर्ती कराए गया है जहां उसकी हालत नाजुक बनी हुई है पीडित ने इसकी शुकायत इज़्जत नगर ठाना पोलिस से की लेकिन पोलिस ने कोई कारिवाई नहीं की इसके साथ ही पिडिक के परिवार को गाउं के दबंग धमका रहे हैं वहीं इस मामले को लेकर पिडिक परिवार ने सस्पी से शिकायट कर न्याय की गुहार लगाई है मंदिर से निकलते ही भाग के गए घिरलाल और लालू और कौसल इनने तीन होने उसे खुब है मारा जान दिमार दिया आए अज साफ से मिलने है क्या का है साफ ने उसका समसुदन करवाएंगे